हेलो स्टुडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है दियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास एट नाउदे बेच का लेक्चर नमबर थर्टीन लेक्चर नमबर थर्टीन में जो टोपिक हम कवर करने वाले हैं वो है दो रैस्नल लंबर्स अगर हमारे को गिवन हो तो उनके बीच में बाकी और रैस्नल लंबर्स को कैसे फाइंड कर सकते हैं लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है क कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चेनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिये इसके साथ ही के इस सीडीज गे जो हमारा chapter number 1 है इसके बाकी के जो lectures है जो अभी तक अगर आप लोगोंने नहीं देखे हैं तो उन lectures को जाके देख लीजिए उसके बाद में lecture number 13 देखना start कीजिए जिससे कि आप लोगों को इस concept को समझने में और आसानी हो जाएगी तो चलिए सुरू करते हैं तो हमारा जो topic है आज का वो है rational numbers between two given rational numbers यहनी वो question में दो rational numbers ले देगा और पूछेगा कि इसके बीच में 5 rational number find करो या 3 rational number find करो या 10 rational number find करो तो हमें इसको किस तरीके से कर सकते हैं इसका method क्या होगा करने का वो हम यहाँ पर आज देखने वाले हैं तो देखो तो यहाँ पर हम दो type के दो type से इस problem को समझेंगे मैंने आप लोगों को जब पहला lecture पड़ाया था तब मैंने आप लोगों को समझाया था पहले और दूसरे lecture में कि जितने भी integers होते हैं integers कोन से हैं जैसे माइनस 3, माइनस 2, माइनस 1, माइनस 3 से भी पहले के भी होंगे फिर 0, 1, 2, 3, 4, 5 यह सारे के सारे numbers denominator में 1 लगाके P by q की form में लिखे जा सकते हैं जैसे यह सारे क्या है integers, integers कोन से हैं जैसे dash dash dash, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, यह सारे integers हैं अब integers और rational numbers के बारे में हम जानते हैं कि rational numbers क्या होते, P by q की form में होते हैं तो इनको P by q की form में अभी तो नहीं दिख रहे होंगे लेकिन इनको बनाया जा सकता, कैसे हैं सबके denominator में 1 लगा दो, क्योंकि denominator में 1 लगाने से कोई फरक नहीं पड़ता हमारा result अभी भी कितना आएगा, वो ही आएगा, लेकिन अभी यह actual में किस की form में convert हो गए P by q की form में convert हो गए, मतलब कि हम बोल सकते हैं अभी रहेस्तनल नंबर बन गए तो सबसे पहला जो topic हमें पढ़ना वो यह है, rational numbers between two integers अब ध्यान दखना, अगर मैं integer बोल रहा हूं तो automatically समझ लेना कि वो rational number हो गए होगा हमारा main topic यही तो था, rational numbers के बीच में rational number find करना लेकिन सबसे पहले हम integers के बारे में, integers के बीच में find करके देखते हैं और उसके बाद में हम दो rational number जो pure P by Q की form में given होगी उनको उनके बीच में कैसे rational numbers find करते हैं तो उनके methods को हम यह पर पढ़ने वाले हैं, तो देखो एक question है, इसके थुरू मैं आप लोगों को समझाने की process करता हूं कि write any five rational numbers between minus two and zero यहनि minus two और zero के बीच में हमारे को क्या करना है, पाच rational number find करना है छह भी पूच सकता है, तीन भी पूच सकता है, कितने भी पूच सकता है, उसके according अब इसको solve कैसे करें, उसको समझना देखो तो सबसे पहले हमारे को इसको एक number line पे मैं represent करता हूं अगर मालों कि इन दोनों के बीच में कोई integer find करना होता, तो इन दोनों के बीच में integer क्या होता, केवल minus का 1 हो जाता, लेकिन rational numbers find करना है, तो जिससे एक idea से आप लोगों को दूँ, 0 और minus 1 के बीच में कहीं पे minus 1 by 2 होगा ठीक है, अभी मैं अंदाजे से बतारू, मैं प्रोपर तरीका बता हूँ आप लोगों को, ठीक है, आप सोच पारते हो अगर इस तरीके से तो direct भी लिख सकते हो, 0 माइनस 1 के बीच में माइनस 1 by 2 होगा, एक और 0 के बीच में ही तो होता है, वा half, फिर 1 और 2 के बीच में होगा, कई माइनस का 3 by 2 होगा, तो अगर मादलों इस question में तीन rational numbers पूछे होते हैं, तो हम direct भी लिख सकते हैं, कैसे, 0 और माइनस 2 के बीच में एक तो होगा, माइनस 3 by 2, एक होगा, माइनस 1 भी तो rational number है, क्योंकि 1, माइनस 1 के नीचे 1 लगा सकते हैं, और साथ में क्या है, माइनस 1 by 2, तो यह तीन rational numbers हम ऐसे भी find कर सकते हैं, लेकिन हमें proper तरीके से find कर रहे हैं, तो इस method को कैसे follow करेंगे, कैसे use करेंगे, वह समझो देखो, क्या इस minus 2 को, मैं minus 20 upon 10 लिख सकता हूँ, तो देखो, 10 to jump, 20 हो गया, तो minus 2, मैं ऐसा ही क्यों लिख रहा हूँ, मैं इसको ऐसा भी लिख सकता था, minus 10 upon 5 भी लिख सकता था, अभी मैं इसका कारण भी आप लोगों को बता दूँगा, मैं इसको वैसे भी करके बताऊँगा, उस वाले method से, जो अभी मैंने बताऊँगा, minus 10 upon 5, उससे भी बताऊँगा, कि उससे कितनी rational number निकलेंगी, इससे कितनी निक अब इसके बीच में हमें rational numbers find करना है, तो इसके बीच में कितने rational numbers हो सकते हैं, देखो, एक हो सकता है, minus 19 upon 10, अब ये कैसे मैंने बोला कि इसके बीच में होगा, ये मैं already आप लोगों के लिए एक lecture upload कर चुका हूँ, जिसके अंदर मैंने rational numbers को compare करना सिखाया था, उसमें मैं थोड़ा सा, यहां भी बता देता हूँ, कि अकर denominator equal है, तो हमें numerators को compare करना होता है, और numerators में जिसका numerator बढ़ा होगा, वो चोटा होगा, यानि कि minus 20 का है, negative में बढ़ा है, तो वो actual में क्या है, चोटा है, और minus 19, इसके comparison में negative में चोटा है, तो ये वाला rational number बढ़ा होगा, फ minus 17 upon 10, dash, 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 ऐसे बहुत सारे होगे, फिर यहां पर क्या होगा, minus 2 upon 10 होगा, minus 1 upon 10 होगा, और इसके बाद में 0 upon 10 मना होगा, मतलब ये इतने सारे rational numbers किसके बीच में लाई कर रहे है, इन दोनों के बीच में लाई कर रहे है, ये तो हमने बहुत कम निकाले, अब चाहो तो और बहुत सारे निकाल सकते हो, जैसे इसी को मैं convert ऐसे करता मालो, minus 2 को लिखता, minus 100 upon 50 लिख देता, और इस 0 को लिख देता, minus 2 को गया, 0 को लिख देता, 0 upon 50 लिख देता, तो अब इसके बीच में कितने होता है, minus 99 upon 50 से लेके, minus 1 upon 50 तक है सारे numbers, तो मतलब जितने चाहो उतने नि चाहना कि इसको कैसे convert करना है जैसे minus 2 अकर कम निकालने होते हैं तो हम लोग क्या कर सकते थे हैं यहां पर बीच में थोड़े कम नमबर्स लिखते थे जैसे समय इसको minus 10 upon 5 बना लेते इसको क्या बना लेते 0 upon 5 बना लेते तो फिर क्या होता माइनस 9 अपोन 5 माइनस 8 अपोन 5 इस तरीके से हम numbers लिख सकते थे तो यहां से यह चीज़ समझ में आती है कि देखो इसके साब से निकालोगे तो जैसे यहां पे 19 rational numbers निकल के आ रहे इसके साब से निकालोगे तो 99 rational numbers निकल के आ रहे और अगर आप चाहो तो इसको क्या बना सकते हो और बना सकते हो कि जैसे minus का 1000 divide by 500 बना लो तो भी देखो 500 से 2 time divide होगा तो कितना बनेगा minus 2 अब यहां पे क्या होगा minus 999 divide by 500 से लेके हमारे पास 0 को क्या लेक सकते हैं 0 upon 500 से लेके minus 1 upon 500 तक यह सारे के सारे numbers कि इसके बीच में लाई करेंगे इसके बीच में लाई करेंगे तो इसके method इस तरीके से निकालोगे तो और बहुत सारे हो सकते हैं मतलब तो इसे भी तरीके से आप निकाल सकते हो दो rational numbers के बीच में बहुत सारे rational numbers हो सकते हैं ठीक ही, I hope यह चीज़ आप लगों को समझ में आ गई होगी, तो इसलिए मैंने एक note भी लिख दिया, note क्या है, there are infinite rational numbers between any two rational numbers, तो यह important है, हमेंसा ध्यान रखना है, कि कोई भी 2 rational numbers दे दिया, जैसे मैंने 1 और 2 यह दे दिया, तो 1 और 2 दो rational numbers है, क्योंकि दोनों के नीचे 11 लगा सकते, इन दोनों के बीच में भी infinite rational numbers है, अगर मैं 1 और 1.1 भी दे दू, तो इन दोनों के बीच में भी क्या है? क्योंकि 1.1 भी तो rational number है, क्यों? क्योंकि 1.1 और 1 दे दिया, तो 1.1 में से 1 अटा है, नीचे क्या मतलब पॉइंट अटा के वंजीरो लगा सकते और इसको वन लगा सकते तो इन तोनों के बीच में भी कितने रेस्टन नंबर से इनफाइनाइट रेस्टन नंबर से आई होब यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी तो इसको आप नोट कर ले न अब आगे हम देखते हैं कि यह तो क्या था इंटिजर्स के लिए हमने किया था अब रेस्टन नंबर के बीच में कैसे रेस्टन नंबर निकालेंगे इस तरीके से निकाल सकते हैं एक मैथड है जिसको मीन मैथड बोला जाता है तो अभी हम यह देखते हैं कि concept of integers को कैसे apply किया जाएगा यहां पर और उसके basis पर इस वाली question को solve करने की कोशिज करते हैं और फिर next slide पर हम लोग mean method और उसके उपर एक दो question solve करेंगे तो देखो यहां क्या बोला find any 10 rational numbers between minus 5 upon 6 and 5 upon 8 तो सब्सक्ते पहले तो concept of integers क्या था वो अभी हम हमने यहां देखा था हमने कोशिज की थी कि दोनों के denominators को equal बना दिया और उसके बाद में numerators को compare करते गए minus 20 से बड़ा minus 19 फिर minus 18 फिर minus 17 ऐसे हमने क्या किया रेस्टन numbers को find कर दिये तो अभी यहां पर denominators क्या है same नहीं है इसका denominator 6 है इसका denominator क्या है 8 है तो हमें कोसे करनी पड़ेगे कि दोनों के denominators को कैसे भी करके क्या बना ले equal बना ले और equal एक बार बन जाएंगे फिर उसके बाद में हम सोचेंगे कि क्या करना आगे तो देखो step 1 में यह है कि minus 5 upon 6 and 5 upon 8 के denominator same बनाओ अब same किसके same बनाना है कितना बनाना है तो इसके लिए आप starting में कर सकते हो कि किसके equal बनाना है 6 8 का जो LCM आएगा उसके equal बनाना है मतलब कि 6 और 8 का जो LCM आएगा वो कितना आएगा 24 आप पूरा प्रोपर तरीके से निकाल के देख लेए ना मैं direct यहां पर लिख 24 बनाना है अब इसको 24 केसे बना सकते है तो इसके लिए हमने concept पढ़ा था equivalent rational numbers equivalent rational numbers में क्या पढ़ा था हमने कि numerator और denominator को अगर same number से multiply किया जाता है तो कोई भी फारक नहीं पड़ेगा जो नया rational number हमें मिलेगा वो भी पहले वाले के equivalent होगा इसका क्या मतलब है यानि minus 5 upon 6 है हमें इस 6 को कितना बनाना है 24 ऐसे ही 5 upon 8 है इस 8 को हमें कितना बनाना है 24 तो हम क्या करेंगे 6 को 24 बनाने के लिए 4 से multiply करना पड़ेगा अगर इसको 4 से multiply करना पड़ा तो उपर minus 5 को भी क्या करना पड़ेगा numerator को भी 4 से multiply करना पड़ेगा उपर बन गया minus का 20 नीचे क्या होगा देखो 8 को भी 4 से multiply करना पड़ेगा sorry 3 से multiply करना पड़ेगा और 5 को भी किस से multiply करना पड़ेगा 3 से multiply करना पड़ेगा तो उपर कितना बन गया 15 बन गया और नीचे कितना बन गया 24 मतलब उपर 15 नीचे 24 अब देखो दोनों के denominators हमने क्या कर लिए equal कर लिए अब equal करने के बाद में क्या करें यहां पे जगे नहीं है तो मैं क्याम करता हूं next slide पे आप लोगों को इस वाले पार्ट को आगे समझाता हूं इतना note कर लीजे इन दोनों methods के नाम note कर लीजे उससे next वाली slide पे हम लोग इमीन method को करने वाले हैं तो इसको आप वीडियो को पोच करके अच्छे से note कर लीजे तो देखिए हमने क्या किया है दोनों के denominators को equal कर लिया और किसके equal किया है LCM के equal कर लिया तो अब यह जो minus 5 upon 6 था यह actual में कितना बन चुका है minus 20 upon 24 और 5 upon 8 है वो कितना बन चुका है 15 upon 24 बन चुका है अब इसके बीच में हमें रहतना number sign करने तो हम comparison वाला method follow करेंगे यह मतलब compare करेंगे integers में हमने जैसे देखा था तो minus 20 upon 24 से बढ़ा क्या होगा minus 19 upon 24 फिर उससे बढ़ा minus 18 upon 24 फिर minus 17 upon 24 ऐसा dash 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 minus 1 upon 24 फिर आएगा 0 upon 24 भी इन दोनों की बीच में लाई करेगा क्यों क्योंकि देखो एक negative number एक positive number और जो positive 0 से बड़े होते है negative 0 से छोटे होते है तो 0 भी इन दोनों की बीच में ही कहीं पर लाई करेगा तो देखो 0 upon 24 और 1 upon 24 2 upon 24 dash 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 14 upon 24 तो ये इतने सारे rational numbers हमने find कर लिये किसके बीच में इन दोनों के बीच में लेकिन हमें तो question में 10 पूछे थे तो कोई से भी 10 क्या कर सकते हो आप अपने मन से लिख सकते हो I hope ये चीज आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होगी की क्या करना है में वापत से एक य्वाइन करवा देता हूँ सबसे पहले क्या करना है कि दोनों के denominator को equal K seront जाओ मैंस neutrटी से 15 के बीच में कितने numbers हो मैंस 19 मैंनस 18 मैंस 17 सारे के सारे numbers किसके बीच में लाई करेंगे minus 5 upon 6 और 5 upon 8 जो कि original form में हमारे पास यह numbers थे उनके बीच में लाई करेंगे अब चाहो तो और भी निकाल सकते हो इसके बीच में दोनों को क्या करो जैसे इसको 10 से और multiply कर लो तो यह क्या हो जाएगा minus 200 upon 240 हो जाएगा 240 हो जाएगा यह 150 upon 240 हो जाएगा तो उसके बाद में क्या कर सकते हो उसके बीच में और बहुत सारे निकाल सकते हो मतलब जितने भी numbers वो आप से पूछना चाहता है उसके according इसको modify कर लो लेकिन ध्यान रखना दोनों के denominators को क्या रखना हमेसा इक्वल रखना है I hope यह बात आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी इसी concept से हम एक और काम करते हैं एक और example को solve कर लेता है फिर हम लोग हमारा second method उसके बाद में हम हमारे second method को देखेंगे तो देखो हमारे को क्या करना है 1 upon 2 3 upon 4 के बीच में 5 rational numbers find करनी है तो सबसे पहला काम तो यह है दोनों के denominators को same बनाऊ तो 1 upon 2 और 3 upon 4 है अब किसके equal बना है 2 और 4 के LCM के अब एक और 2 और 4 का LCM एक चल में 4 ही आएगा तो यहां मैं लिख भी देता हूं कि LCM of 2,4 is equal 4 आ रहा है तो अब इस 2 को 4 बनाना है तो 2 से multiply करना पड़ेगा तो numerator को भी 2 से multiply करना पड़ेगा तो यह तो बन गया 2 upon 4 और यह तो already क्या है उसमें बनावा है तो आप चाओ तो ऐसे करन के लिख सकते हो 1 से multiply करके लेकिन अब यहां इक problem है problem क्या है दोनों के denominators हमने क्या बनाए 4 और 4 बना लिए लेकिन आप यह 2 और 3 के बीच में हमारा यह integer number तो आई नहीं रहा ना कोई 2 से 3 के बीच में कोई integer number है यह नहीं जैसे यहाँ पर 1 होता है तो 1 upon 4 और 3 upon 4 की बीच में आप यह लिख सकते थे 2 upon 4 लिख सकते थे लेकिन यहाँ तो कोई number है नहीं तो क्या करें तो इस वाले case में हम लोग थोड़ा सा इसको और modify करते हैं तो देखो हम इसको एक काम करते हैं दोनों को numerator को भी 10 से multiply कर देता हूं denominator को भी 10 से तो अब यह बन गया 20 upon 40 और इसमें भी numerator को भी 10 से multiply कर देता हूं और denominator को भी 10 से multiply कर देता हूं तो जो नया रहसना number मिलेगा वो कितना मिलेगा 30 upon 40 धानक ना यह और यह दोनों equal ही है क्योंकि देखो यह आपे minus से minus cancel हो जाता है मतलब दोनों 10 से divide हो जाएंगे वापस ही आजाएगा और ऐसे ही जो 1 upon 2 बोला है हमने या फिर 2 upon 4 बोलो या फिर 20 upon 40 बोलो यह तीनों के तीनों रहसना numbers क्या है आपस में equal है आप यह चीज आप लोग समझ पा रहे होंगे तो अब हमें इसके बीच में पास बताने तो अब हम find कर सकते हैं 20 से 30 के बीच में 21 upon 40 22 upon 40 देश देश आगे चलके 29 upon 40 अगर आप लोगों को ओर चाहिए बहुत सारी इसके अलावा मतलब जैसे अभी तो 5 ही करने तो मैंने तो यह पर 9 find कर दियें तो अगर आप लोगों को 10 मालों की 20 या 25 ओर चाहिए होगे 201 upon 400 202 upon 400 ऐसे चलते जलते 299 upon 400 तो बहुत सारी क्या कर सकते हो लगबग 99 इसके बीच में find कर सकते हो आप यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी तो इसको आप अच्छे से नोट कर लीजे उसके बाद में हमारा second method हम स्टार्ट करते हैं अब हम देखते हैं कि दो रेस्टन नम्बर के बीच में रेस्टन नम्बर फाइंड करने के लिए मीन मैथड क्या होता है मेन मेथड को ध्यान से समझना क्योंकि हो सकता है कि आप लोगों के जो एक्जाम एक्जामिनेशन के अंदर इसके उपर तीन या चार नंबर का या बड़ा उससे भी बड़ा पास नंबर का एक्वेस्टन मर आया जा सकता है कि मेन मेथड की हैल्प से क्या करो चार या पाथ रेस्टन नंबर्स फाइंड करो तो बहुत ध्यान से समझना बहुत इजी टोपिक है बस आप लोगों को यहां पर क्या करना पड़ेगा थोड़ा सा एडिशन सब्ट्रेक्शन अगेरा करने की जरुवत पड़ेगी ठीक है जो हम अल्रेडी सीख सुके हैं इसक लेकिन जनरली क्या होता है 10 अगेरा नहीं पूछा जाता है क्योंकि यह में तो रहाँ लेंदी है जो लेंदी मेंधी मेंधी होगा तो उसके इंदर क्या होगा ताइम ज्यादा लगेगा तो वह 3 या 4 या 5 रेस्टन नंबर्स क्या करेगा यूजिं मीन मेंध्टर्डर्ड ह आधु को समर्ना चाहते है MENE मीन का मतलक हो द्यान से यासे इंग्जांपल से समझाया हो दो आदमी हैं एक आदमी के पास में 10 रूपे हैं और एक आदमी के पास में 20ूपे मैं चाहता हूँ कि दोनों को बराबर मिल जाये जिएंपिसके पास दस हैँ की कतने तो इसके पास 20 जादा है तो मैं तोनों को된 इवसक इक, इक्वप्वल कारना चाहता हूं, सब्सक्राइब तो मेरे पाथ तरीका है क्या कर da हूं, षटको छल्चो करें समकते में समक्राइब कर तो टोटल कर के देखने पर कितना अबका? 10 प्लस 20 30 आएगा और 30 को क्या कर दूँ दो equal parts कर दूँ अब ध्यान अकर आप लोग divide परते होंगे divide का actual में मतलब होता है equal parts करना जैसे कि अगर मैं 5 को क्या कर रहा हूँ 2 से divide कर रहा हूँ तो कितने result आएगा 2.5 इस 2.5 का मतलब ही यही है कि अगर 5 के 2 equal parts किये जाए तो इच पार्ट हर एक पार्ट कितने का होगा इच पार्ट होगा हमारा 2.5 2.5 का अब ध्यान से समझो यह जो 2.5 है यह क्या करेगा इस वाले मतलब इसको 5 को क्या करेगा 2 equal parts में divide कर रहा है मतलब 2.5 वो value है जो 5 को 2 equal parts में divide कर रहे है कि हमें क्या करना था दोनों को बराबर बराबर बाटना था तो हम क्या करें कि दोनों को पैसे का sum करो और 2 का divide कर दो अगर 3 जनों के बीच में बाटना होता तो 3 से divide करते 4 जनों के बीच में बाटना होता तो 4 से divide करते तो अब यह जो result आएगा वो कितना आएगा 30 divided by 2 which is equal to 15 यह 15 जो निकल के आया यही actual में क्या है हमारा mean कहलाता है किसका 10 और 20 का जो mean होगा वो क्या होगा 15 यानि कि mean actual में दो numbers के बीचो बीच की value होती है अभी के लिए बस इतना सा ध्यान रखो अब यह जो mean निकल के आया यह 15 वो ध्यान से देखो यह 10 से तो बड़ा है और यह क्या है 20 से छोटा है यह आप लोगों को दिखी रहा होगा यह बीच में आ रहा है तो अभी हमारे को यही तो करना है ध्यान से देखो हमें 10 और 20 के बीच में कोई number चाहिए था तो हमने क्या निकाला 10 और 20 का मीन निकाल दिया तो उसके बीच में एक number आ गया तो अभी हम यह वाला जो topic पढ़ने वाले इसमें यही करेंगे हमारे को दो रैस्नल नंबर्स दिये हैं उन रैस्नल नंबर्स के बीच में क्या करेंगे इसको समझने की कोश्चिस करते हैं जैसे हमारे पास मालो A by B कुछ भी हो सकता है A by B और C by D यह दो रैस्नल नंबर्स गीवन है यह रैस्नल नंबर्स हमारे को गीवन है conditions आप लोगों को पता होनी चाहिए कि A, B, C, D यह सारे के सारे integers होने चाहिए यह आई बोल सकते हो यह जेड बोल सकते हो और डिनोमिनेटर से यह नहीं B और D not equal 0 होने चाहिए यह हमारे को गीवन है हमें इनके बीच में क्या find करना है बहुत सारे रैस्नल नंबर्स और find करना है तो हमारे सबसे पहला काम क्या है कि सबसे पहला हमारा रैस्नल नंबर मिल जाए फैर तो फ़स्ट रैस्नल नंबर कैसे find करेंगे वो समझो first FIR first rational number between A by B कोमा C by D इनके बीच में फर्स्ट रैस्स到स्ट नंबर क्या होगा तो देखो मैंने अभी बता है कि इन दोनों का जो भी मीन निकालोगे वो हमेसा बीच में आएगा जैसे 10 और 20 का मीन निकालाता तो वो कितना आया था 15 आया था और 15 10 और 20 के बीच में लाई करता है हमें इन दोनों के बीच का कोई रचनल नमबर चाहिए तो इन दोनों का मीन निकाले तो तीनों को एड़ करके तीन से डिवाइड कर देना तो अभी तो हमारे पास 2 है तो हम यह करेंगे तो जिसे मालनों कि इसको solve करने पर कितना बनके आएगा कुछ E by F बनके आएगा कुछ भी हो सकता है E by F तो यहां पे कुछ result टिंगल के आएगा तो उसको हमने क्या बोल दिया अब देखो E by F actual में क्या होगा A by B से तो बढ़ा होगा और C by D से छोटा होगा क्योंकि यह E by F जो आया है वो इन दोनों का mean है और mean हमेशा किसके बीच में लाए करता है दोनों नंबर के बीचों बीच लाए करेगा तो यह हमारे पास एक नंबर फाइंड होगा अब हमें दूसरा फाइंड करना है तो हम क्या कर सकते हैं इन दोनों के बीच में एक रेस्टन नंबर फाइंड कर सकते हैं और एक इन दोनों के बीच में एक rational number फाइंड कर सकते हैं तो इन दोनों के बीच में rational number कैसे find किया जाएगा तो इन दोनों का mean निकल दो E by F divided by 2 कर दो तो इन दोनों के बीच में निकल के आ जाएगा और E by F plus C by D divided by 2 कर दोगे तो इन दोनों के बीच में एक rational number निकल के आ जाएगा I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी मैं एक बार वापस से इसको summarize कर देता हूँ तो उसके बाद में हम questions के उपर इसको apply करके देखेंगे तो देखो हमें क्या करना है दो रेशिटल numbers के बने हैं उनके बीच में बाकि करें रेशिटल numbers इ Alabama इकांड करने का देहान रखना है कि mean का concept धियानर का mean क्या होता है कोई ऐसी value होती है जो दो numbers के बीचो बीच आती है और अभी हमें बीच की value तो चाहिए तो हम क्या करेंगे उन दोनो numbers का mean निकाल देंगे और mean कैसे निकाला जाता है दोनो numbers को aid करके 2 से क्या कर दो divide कर दो जो result आएगा जैसे मालनों यहां पर e by f e by f कुछ भी हो सकता है 1 by 3 1 by 4 वो जो result है हुगा इन दोनों के numbers के a by p and c by d के बीचो भी इस लाई करेगा तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ यह इससे बड़ा होगा और इससे छोटा होगा अगर यह मान के चले कि यह वाला number बढ़ा है और यह वाला number चोटा है हमें यह धान रखना पड़ेगा कि यहां पर अगर a by b क्या है चोटा है c by d बढ़ा है तो उसके हिसाब से हम यह लिखेंगे कि यह जो e by f है वो इससे बढ़ा होगा इससे छोटा होगा अगर यह बढ़ा है तो e by f क्या होगा यह बढ़ा होगा इससे चोटा होगा i hope यह बात आप लोगों को समझ में आरे की तो हम ने क्या किया एक ap이면 निकाल लुए फिर whole Г 5 यह बढ़ार यहां पर second rational number आ गें हमारे पास इन दोनों के बीच में तो इन दोनों का mean निकाल दिया वो क्या होगा इन दोनों को sum करके two का divide कर दिया फिर तीसरा निकालना तो इन दोनों की बीच में तो third rational number क्या होगा इन दोनों का mean निकाल दो इसका कोई भी result निकल के आएगा वो हमारा third rational number हो जाएगा I hope यह method आप लोगों को समझ में आ गया होगा अब इसको apply कैसे करें question solve कैसे होंगे इससे वह हम करके देखते हैं question तो देखो हमारे पास given rational numbers क्या है और one upon four and one upon two अब हमें इसके बीच में पहला rational number find करना है तो first rational number between one upon four and one upon two तो वो क्या होगा दोनों का mean निकाल तो mean कैसे निकाल होगे one upon four plus one upon two और इस पूरे को क्या करना है divide by two मैं इसको ऐसा लिख रहा हूँ ठीक है आप चाहो तो यहाँ पर denominator में two भी लिख सकते हो इसका क्या होगा विए मेरे पास जगे बचेगी और last में इसको में क्या करूंगा फिर solve कर दूंगा तो अब देखो पहले इन दोनों का sum करना है तो sum करने के लिए हमें क्या करना है एलसेम लेना 4 और 2 का एलसेम कितना आएगा 4 आएगा उसके बाद में हमें क्या करना है इसको इससे divide करना मतब इस 4 में 4 से divide करना 1 time होगा 1 को 1 से multiply करेंगे 1 आएगा प्लस इस 4 में 2 से divide करेंगे 2 2 time होगा 2 को 1 से multiply किया 2 आएगा फिर इसको divide करना किससे 2 से अब यहां आगे solve करें तो यह तो बनेगा 3 upon 4 अब divide को कैसे solve किया जाता है divide को multiply बनाये जाता है वे इस 2 को 2 upon 1 लिख सकते हैं इसका आगे क्या कर देंगे reciprocal तो कितना आया 3 upon 8 मतलब यहां जो 3 upon 8 वो इन दोनों का में निकल के आगे यानि हम यह भी बहुत सकते हैं 3 upon 8 actual में क्या होगा 1 upon 4 से बढ़ा होगा 1 upon 2 से छोटा होगा अब मैंने यह ऐसा क्यों लिखा है दियान रखना 1 upon 4 चोटा होता है 1 upon 2 बढ़ा होता है तो इसलिए 1 upon 4 से बढ़ा होगा 1 upon 2 से छोटा होगा अब हमें second rational number find करना है तो second rational number कैसे find करें हम इन दोनों का क्या कर दें मीन निकाल दें तो 1 upon 4 plus 3 upon 8 divide by 2 तो आगे में यहां करना हूँ देखो पहले तो addition करो दोनों का LCM कितना आएगा 8 आएगा इसको इससे divide करो 8 में divide करना है 4 से 2 टाइम होगा 2 को numerator यानी 1 से multiply करेंगे तो 2 आएगा plus फिर 8 को इस 8 को divide करना है इस 8 से तो वन टाइम होगा 1 को 3 से multiply करेंगे तो 3 आएगा और आगे solve करोगे इसको तो कितना बन जाएगा 5 upon 8 को divide करना है 2 upon 1 से यानी कि 5 upon 8 multiply 1 upon 2 तो result कितना है 5 upon 16 तो हमने second rational number find अब यह किसके बीच में होगा इन दोनों के बीच में तो हम आगे लिख सकते हैं कि 1 upon 4 से तो बढ़ा होगा 5 upon 6 लेकिन 3 upon 8 से छोटा होगा अब आप क्या करना खुद solve करना इन दोनों के बीच में रेस्टर number 1 और उसको कहां लिख देना यहां लिख देना I hope यह चीज आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी अब एक question और कर लेते हैं इसे के साथ फिर हमारा lecture फिनिस हो जाएगा तो देखो इसको आप अच्छे से समझना अगर समझ में नहीं आता रिवाइंड करके देखना फिट भी आप लोगों को अगर कोई problem आती है तो आप comment करके बता सकते हो हम कोशिस करेंगे कि आगे आने वाले किसी lecture में आप लोगों के लिए इसी concept को वापस से अच्छे से समझा दिया ज और solution में क्या लिखोगे first rational number में direct लिखना हूं यहाँ पर first rational number कैसे निकाला जाएगा दोनों का mean निकालना है यानि 1 upon 2 minus 1 upon 2 plus 3 upon 4 divide by 2 अब इन दोनों को 8 कर लो उपर पहले कितना आएगा 4 आएगा LCM और नीचे divide में यहाँ पर 2 चली रहे यह वाला part ठीक है यह वाला divide में 2 चली रहे तो देखो इसको मतलब इस 4 को divide करना है इस 2 से 2 time होगा फिर minus 2 1 से multiply करेंगे 2 को तो minus 2 आएगा plus फिर इस 4 को divide करना है इस 4 से तो 1 time होगा 1 को 3 से multiply करेंगे तो 3 आएगा तो देखो minus 2 plus 3 क्य आएगा 1 upon 4 इसको divide करना है 2 से अब 2 upon 1 लगा लो इसको 1 upon 4 multiply 1 upon 2 लिख सकते हैं तो यानि कितना है 1 upon 8 यानि 1 upon 8 क्या है minus 1 upon 2 से तो बड़ा है और 3 upon 4 से I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा उसके बाद में हमें क्या करना है एक और second national number find करना है तो क्या करोगे इन दोनों के बीच में find कर दो एक तो क्या होगा minus 1 upon 2 plus 1 upon 8 divide by 2 हो जाएगा दोनों का LCM कितना आएगा 8 आएगा फिर इसको मतलब इस 8 को divide करो इस 2 से 4 time होगा 4 को minus 1 से multiply करेंगे minus 4 आएगा इससे 8 को 8 से multiply divide करेंगे तो 1 time होगा और 1 को 1 से multiply करेंगे तो 1 आएगा और divide by 2 तो देखो उपर तो कितना बन गया minus 3 upon 4 divide को multiply बना के अगले वाले नंबर का क्या कर देंगे reciprocal कर देंगे तो ये कितना बन गया minus 3 upon 16 अब ये minus 3 upon 16 क्या होगा इससे बड़ा होगा इससे छोटा होगा तो हमारे पास अब जो 2 रहसनल नंबर आगे ये इससे बड़ा कितना होगा minus 3 upon 16 इससे बड़ा 8 फिर आप थार्ड रहसनल नंबर किसके बीच में find करना इसके बीच में निकल के आ जाएगा वो आप खुद निकालने की कोसिस करना वो क्या होगा इन दोनों के बीच में आप नोट कर लीजिए इसी के साथ आज का हमारा लेक्चर खतम होता है मैक्ष लेक्चर में हम लोग रहसनल नंबर के ऊपर कुछ वर्ड प्रोब्लम को सोल करने वाले हैं इसी के साथ फिर हमारा चेप्टर नंबर वन पूरा फिनिस हो जाएगा उसके बाद में हम अभ्यास साम से आप लोगों के लिएक सिरीज लेके आएंगे जिसके अंदर हम लोग इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट जो भी क्योंस बनते हैं उन सब को तीन यार चार अभ्यास सिरीज के थूप कोसिस करेंगे कि अच्छे-चे क्योंस आप लोगों को अच्छे से सोल करवा दिये आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए और साथ ही कोमेंट करके बताईए कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा है वीडियो में अगर आप लोगों को कोई प्रोब्लम आईए कोई कौन सब समझ मिल जाए तब तक के लिए थेंक्यू